नमस्कार भाइयों और बहनों, hatheli Mein til बदल सकता है आपका भाग्य, जानिए कौन सी जगह होने पर। हस्तरेखा के अनुसार हाथ की मध्यमा अंगुली पर तिल शुभ माना जाता है। जिसकी हथेली की मध्यमा अंगुली पर तिल होता है उसे सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है, जबकि मध्यमा के नीचे शनि पर्वत पर तिल अच्छा नहीं माना जाता। हस्तरेखा के अनुसार यदि किसी व्यक्ति की हथेली पर अंगूठे के नीचे तिल होता है तो उसे जीवन में अपार सफलताएं मिल सकती हैं, लेकिन अगर अंगूठे के ऊपर तिल होता है तो मेहनत करने के बाद भी परिणाम कम ही दिखाई देता है। हाथ की मध्यमा अंगुली पर तिल शुभ माना जाता है। जिसकी हथेली की मध्यमा अंगुली पर तिल होता है उसे सुख और समृद्धि की प्राप्ति होती है तथा मध्यमा के नीचे शनि पर्वत पर तिल अच्छा नहीं माना जाता है। जिन लोगों की हथेली में चंद्र पर्वत पर तिल होता है उनका मन अस्थिर और अशांत रहता है। ऐसे व्यक्तियों को विवाह से संबंधित परेशानियों का भी सामना करना पड़ सकता है। जिस व्यक्ति के हाथ में शुक्र पर्वत पर तिल होता है वे काफ़ी खर्चीले माने जाते हैं, लेकिन ऐसे लोगों के पास धन की कमी भी नहीं रहती है, बल्कि धनवान बने रहते हैं। जिस व्यक्ति की बाईं hatheli Mein til होता है वह खूब धन कमाते हैं, लेकिन खर्चीले स्वभाव के होने के कारण बचत कम ही कर पाते हैं। हाथ की सबसे छोटी अंगुली पर तिल होने वाले लोगों को जीवन में धन की कमी कभी नहीं देखी गई है, लेकिन उतार चढ़ाव जरूर आते रहते हैं। हस्तरेखा शास्त्र के अनुसार अगर किसी की हथेली के शुक्र क्षेत्र पर तिल हो तो जीवन में कई बीमारियों का संकेत देता है। इसके अलावा हृदय रेखा पर तिल हार्ट संबंधी परेशानियों का भी संकेत देता है। हस्तरेखा शास्त्र के अनुसार अगर हथेली के बीच में तिल हो तो धन लाभ के लिए शुभ संकेत माना जा सकता है। ये थी जानकारी आज की hatheli Mein til hone ka matlab क्या होता है। आशा है आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी है तो हमारी channel do Sathi TV को सब्सक्राइब कर Bell icon को दबा दीजिए ताकि आने वाले हर video का नोटिफिकेशन आप घर बैठे प्राप्त कर सकें। और video Pasand Aata hai like, share और comments ज़रूर kijiega। धन्यवाद। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, मगर अलमस्त कभी मत रहिए। Thank you.